Hello friend and welcome to the Chem Affinity. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो JAM 2023 है उसका जो Official Website है वो लॉन्च हो चुका है एंड उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी आ चुका है, ठीक है। तो JAM 2023 के बारे में सब कुछ डिटेल्स में जानेंगे, क्या है इंपॉर्टेंट डेट्स, क्या है एप्लीकेशन फीस, सिलेबस क्या है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सब कुछ डिटेल्स में जानेंगे। एंड इस वीडियो देखने के बाद तुम्हारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा JAM 2023 के बारे में, ठीक है। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर तुम इस चैनल पर नया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। देखो हमारे चैनल को क्यों तुम सब्सक्राइब करोगे, ठीक है, क्योंकि JAM 2023 का जो Official Website लॉन्च हो चुका है, इसके बाद से अगर Official Website में कोई भी बदलाव होते हैं तो उसके ऊपर हम वीडियो लेके आ जाएंगे, ठीक है। एंड उसके अलावा देखो JAM के थ्रू जो एडमिशन होता है आई आई टीज़ में, एन आई टीज़ में, आईजीआर्स में, इसका जो प्रोसीड्योर है एंड उसका जो काउंसलिंग प्रोसेस है, ये सब हम इस चैनल पे लेके आते हैं। तुम देख सकते हो हमारा जो पिछले साल था उसमें भी बहुत सारे वीडियो बनाया था कि कैसे एडमिशन होता है उसमें, ठीक है। एंड उसके अलावा जब जो एप्लीकेशन पोर्टल ओपन होगा तो कैसे अप्लाई करना है स्टेप बाय स्टेप जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो भी हम इस चैनल पे वीडियो के रूप में यहाँ पर अपलोड करेंगे। एंड कब एडमिट कार्ड रिलीज होगा सब कुछ हम आ, एक पैकेज समझ लो कि हमारे चैनल पे तुमको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना एंड तुम्हारा अगर दोस्त एंड कोई जूनियर्स है तो उनके साथ भी शेयर कर देना, ठीक है। तो पहले हम जानेंगे कि JAM होता क्या है, ठीक है। तो JAM का जो फुल फॉर्म है वो है joint admission for the masters, ठीक है। तो JAM के थ्रू क्या होता है, तुम मास्टर्स कर सकते हो। मास्टर्स मतलब तुम एमएससी कर सकते हो। एमएससी कहाँ से एमएससी कर सकते हो, तुम आईटी से कर सकते हो, एनआईटी से कर सकते हो, आईजर से कर सकते हो, आईआईएससी से कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत सारे जगह से तुम JAM के थ्रू मास्टर्स कर सकते हो। देखो आ, हर स्टूडेंट का एक सपना होता है कि I T, N I T, IISER से आ, पढ़ने का, ठीक है। लेकिन आ, जब तुम बेसिक साइंस में आ जाते हो, मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी, ये सब ऑनर्स लेके आते हो और नॉर्मल पढ़ाई करते हो ग्रेजुएशन, तो उस टाइम पॉसिबल नहीं हो पाता। लेकिन जब तुम मास्टर करने जा रहे हो तो उस टाइम तुम्हारे पास मौका है कि आईआईटी से एमएससी करना, ठीक है, और आईजर से, आईआईएससी से, एनआईटी से, ठीक है। तो वही मौका तुमको दे रहा है JAM. तो JAM में क्या होता है, जो हर साल एक आईआईटी वो ऑर्गेनाइज करता है JAM, ठीक है। तो इस बार क्या होता है, क्या हो रहा है, JAM 2023 है वो इस बार आईआईटी गुवाहाटी है वो, वो इस बार कंडक्ट करा रहा है, ठीक है। तो ये है इंट्रोडक्शन पार्ट। तो सेकेंड जो डिस्कस करने का टॉपिक है वो है इम्पोर्टेंट डेट्स, ठीक है। अगर तुम JAM 2023 का ऑफिशियल वेबसाइट में आओगे तो वहाँ पर क्लियरली सब कुछ मेंशन किया हुआ है। देखो जो इम्पोर्टेंट डेट्स है वो स्ट्रिक्टली फॉलो होता है JAM 2023 में, मतलब जब से बोला है तब से ही शुरुआत होगा, आगे पीछे कुछ नहीं होगा, ठीक है। या कि कुछ भी हो जाए लेकिन डेट आगे पीछे नहीं होगा, ठीक है। लेकिन जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड हो सकते हैं, मगर जो शुरुआत डेट है उसमें कुछ नहीं होगा। अगर कुछ भी आ जाए, कोरोना फिर से आ जाए तो कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए बोल रहा हूँ कि जो डेट है वो पब्लिश हो चुका है। जो लोग सोच रहे हैं कि JAM देने के लिए, तो उन लोगों के एक रिक्वेस्ट है, अभी से मेहनत करो। एंड जो JAM का एग्ज़ाम होगा वो कब होगा, ट्वेल्थ फरवरी को होगा, 2023 संडे के दिन होगा, ठीक है। तो अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो एंड एक अच्छा आईआईटी लगा के दिखाओ, ठीक है। तो जो डिक्लेरेशन ऑफ एग्ज़ाम है वो कब होगा, twenty second March twenty twenty three है, ठीक है। ये सब डेट तुमको याद करने का ज़रूरत नहीं है। अगर तुम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे तो क्या होगा, जिस दिन जि, जिस दिन जिसका जो होना है उसके ऊपर एक वीडियो आ जाएंगे तुम्हारे पास, तो तुमको भी इतना इतना इन्वॉल्व होने का ज़रूरत नहीं है। जस्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड उसका जो नोटिफिकेशन आ जाएगा then click करके देख लेना, ठीक है। तो ये हो गया इम्पोर्टेंट डेट्स। सो हमारा जो थर्ड डिस्कस करने का टॉपिक है वो है क्या-क्या सब्जेक्ट है, क्या हम एक साथ दो सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दे सकते हैं, तो क्या-क्या जो दो सब्जेक्ट है वो एक साथ दे सकते हैं उसके बारे में। देखो जो एग्ज़ाम होगा वो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है, सीबीटी। एंड कितना सब्जेक्ट है, सेवन डिफरेंट सब्जेक्ट है। क्या क्या, biotechnology, chemistry, economics, geology, mathematical statistics, mathematics, physics, ठीक है। एंड इसका जो पैटर्न है वो पैटर्न क्या रहने वाला है, तीन टाइप का जो क्वेश्चन है वो रहेगा। पहला जो है वो है एमसीक्यू एंड सेकंड है मल्टीपल सिलेक्ट क्वेश्चन और एमएसक्यू एंड थर्ड आता है numerical type, numerical answer type question, ठीक है। तो तीन टाइप के क्वेश्चन पैटर्न है, ठीक है। अगर उसके अंदर जाओ तो वहाँ पर तुम दिखाई देगा जो एमसीक्यू है, ठीक है, वो कि-, अ, कितना रहने वाला है, वो है टेन क्वेश्चन रहेगा वन मार्क के लिए एंड ट्वेंटी क्वेश्चन रहेगा टू मार्क्स के लिए, तो टोटल थर्टी एमसीक्यू रहेगा, ठीक है। एंड सेक्शन बी में जो एमएसक्यू है उसमें क्या है, टेन क्वेश्चन रहेगा टू मार्क्स के लिए, ठीक है। एंड जो सेक्शन सी है उसमें क्या है, टोटल ट्वेंटी न्यूमेरिकल क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। एंड उसके अंदर जो टेन क्वेश्चन है वो वन मार्क के होगा एंड जो एंड जो एंड जो अदर टेन क्वेश्चन होगा वो है टू मार्क्स के लिए, ठीक है। तो ये हो गया जो तीनों पैटर्न है उसमें अ, कितना क्वेश्चन रहेगा और कितना क्वेश्चन कितना मार्क्स कैरी करता है उसके बारे में हो गया, ठीक है। तो इसके बाद आते हैं, इसके बाद आते हैं कि अ, क्या हम अ, दो एग्जाम एक साथ दे सकते हैं। हाँ, यहाँ पर देखो क्लियरली मेंशन हुआ है, candidates can appear for either one और टू टेस्ट पेपर। तो कौन सा दो सब्जेक्ट तुम दे सकते हो ये देख लो। देखो यहाँ पर दो सेक्शन में बटा हुआ है, जो संडे जो फेब्रुआरी ट्वेल्व फेब्रुआरी है उस दिन क्या होगा, दो शिफ्ट में एग्जाम होगा तुम्हारा। पहले शिफ्ट में क्या होगा, chemistry, zoology, mathematics and second shift में क्या होगा, biotechnology, economics, mathematical statistics and physics, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ है, अगर कोई केमिस्ट्री देना चाहते हैं उसके साथ मैथमेटिक्स भी देना चाहते हैं वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि एक ही शिफ्ट में एग्जाम है, ठीक है। तो अगर कोई केमिस्ट्री दे सकते हैं उसके साथ साथ तुम बायोटेक्नोलॉजी भी दे सकते हो, मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स भी दे सकते हो, फिजिक्स भी दे सकते हो, लेकिन मैथमेटिक्स नहीं दे सकते हो, ठीक है। सिमिलरली कोई अगर बायोटेक्नोलॉजी के साथ, ठीक है, फिजिक्स दे सकते हैं, नहीं वो नहीं दे सकते क्योंकि सेम शिफ्ट में एग्ज़ाम है, ठीक है। तो ये हो गया एग्ज़ाम के बारे में डिटेल्स डिस्कशन। एंड उसका जो एप्लीकेशन फ़ी है, तो एप्लीकेशन फ़ी क्या है, देखो अगर तुम एक टेस्ट पेपर के लिए तुम एक ही एग्ज़ाम देना चाहते हो केमिस्ट्री के लिए ओनली, ठीक है, और कोई भी सब्जेक्ट हो, ठीक है, तो उसके लिए जो फीमेल कैटेगरी है, S C, S T and P W category है, उसके लिए नाइन हंड्रेड, ठीक है। एंड ऑल अदर कैटेगरी है उसके लिए है अठारह सौ रुपये, ठीक है। एंड अगर तुम दो टेस्ट पेपर देना चाहते हो, सपोज तुम केमिस्ट्री के साथ फिजिक्स भी देना चाहते हो, ठीक है, तो उसके लिए female, S C, S T and P W जो स्टूडेंट है उसके लिए बारह सौ पचास, ठीक है, रुपया तुमको देना होगा। एंड ऑल अदर कैटेगरी उसके लिए क्या होगा, two thousand five hundred rupee देना पड़ेगा, ठीक है। ये हो गया जो एग्जाम रिलेटेड डिस्कशन, ये हो गया। तो मैं बार बार बोल रहा था कि JAM के थ्रू आईआईटी में जा सकते हो, एनआईटीज में जा सकते हो, आईजर में जा सकते हो। तो तुम यहाँ पर देख सकते हो कि ओनली आईआईटी में अप्रोक्सीमेटली थ्री थाउजेंड सीट्स है, ठीक है। एंड जो एनआईटीज एनआईटीज है और सेंट्रली फंडेड जो इंस्टीट्यूट है, जेएनसीएसआर है, उन सभी में two thousand three hundred seats है। तो तुम सोच सकते हो more than five thousand seats है ओनली JAM के थ्रू, ठीक है। तो इसलिए JAM का जो इम्पोर्टेंस है वो इतना ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, हमारा जो फोर्थ टॉपिक है वो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर देख लो, जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये वो है जो कैंडिडेट्स है उनको सिर्फ जो अंडर ग्रेजुएशन डिग्री है और जो ग्रेजुएशन है वो कंप्लीट करना चाहिए, ठीक है। देखो, the candidate should have passed an under graduate degree और should be currently studying in their final year of under graduate program, ठीक है। अगर तुम आ, कोई मतलब अभी आ, तुम थर्ड ईयर में हो और सिक्स सेमेस्टर में हो, ठीक है, तो तुम भी एग्जाम दे सकते हो। एंड अगर तुम्हारा सिलेक्शन हो गया तो तुम भी वहाँ पर क्वालिफाई करोगे और तुम भी एलिजिबल हो, ठीक है। एंड यहाँ पर क्या है, जो तुम्हारा जो अंडर ग्रेजुएट डिग्री है वो सितंबर थर्टी और थर्टी सितंबर के अंदर ये कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो सिर्फ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तुम्हारा जो ग्रेजुएशन है वो कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। आ, कब तक, थर्टी सितंबर के अंदर, ठीक है। यहाँ पर कोई मिनिमम मार्क्स का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और बहुत लोग सोच रहे हैं कि मेरा तो मार्क्स नहीं है, मेरा मार्क्स लो है, तो मैं आई में एडमिशन ले सकता हूँ कि नहीं ले सकता हूँ। हाँ, आ, दो साल पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में ये मेंशन किया था, लेकिन कोविड के कारण अभी जो नंबर के जो आ, नंबर में जो दिक्कत आ, आती थी, लेकिन अभी वो नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी मार्क्स का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ तुमको पास करना है, ठीक है, आ, तुम्हारा जो ग्रेजुएशन डिग्री। हाँ, लेकिन जो लोग एन आई टीज में एडमिशन लेंगे उसके लिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स मैंडेटरी है। ये ध्यान में रखना कि अगर तुम सिक्सटी परसेंट मार्क्स से ज़्यादा नहीं होगा तुम्हारे ग्रेजुएशन में तो तुम एन आई टीज में एडमिशन नहीं ले सकते हो, ठीक है। तो यही था जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रिलेटेड डिस्कशन। हमारा जो सिक्स एंड लास्ट टॉपिक है वो है सिलेबस कैसे डाउनलोड करना करना है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, जो टेस्ट पेपर है यहाँ पर जाना है, जब देन तुम्हारा जो सब्जेक्ट है उसको चूज कर लेना। सपोज मैं केमिस्ट्री चूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पर यहाँ पर सिलेबस भी आ गया and question paper of twenty twenty का आ गया, क्वेश्चन पेपर ट्वेंटी ट्वेंटी वन का आ गया, क्वेश्चन पेपर ट्वेंटी ट्वेंटी टू का आ गया, ठीक है। तो जो लास्ट प्रीवियस थ्री ईयर का क्वेश्चन पेपर है वो यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। एंड जो सिलेबस है वो भी दिया हुआ है, तो तुमको जो ज़रूरत है वो डाउनलोड करना है। देखो हम सिलेबस में क्लिक किया मैंने तो मेरा जो सिलेबस है वो आ गया, ठीक है। देखो एक चीज़ है, अगर तुम JAM क्वालिफाई करना चाहते हो तो क्या है, जो सिलेबस में मेंशन किया है, हर एक जो टॉपिक मेंशन किया है वो अच्छे से पढ़ लेना, मतलब आँख बंद करके तुम्हारा JAM क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यही था पूरा जो JAM ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के बारे में डिटेल्स डिस्कशन किया। अगर तुम्हारे पास कोई भी डाउट है, कोई भी, तुम आ, मतलब विदाउट एनी हेजिटेशन कमेंट करके पूछ लेना। You are most welcome in the comment section, ठीक है। और एक चीज़, अगर तुम्हारा कोई दिक्कत है तो हमारा एक Whatsaap Group है, वहाँ पर बहुत सारा आईआईटी में पढ़ते हैं, एनआईटी में पढ़ते हैं, आईजन में पढ़ते हैं, तुम्हारा जो सीनियर्स है वो भी है वहाँ पर, ठीक है। तो वो वहाँ पर तुम भी ज्वाइन कर लेना, अगर कोई भी दिक्कत होगा तो तुम वहाँ से पूछ लेना, तुमको बहुत आ, काम में आएगा, ठीक है, और बहुत हेल्प करेंगे वो लोग, ठीक है। वो बहुत हेल्पफुल है एंड बहुत हेल्पिंग हैंड है, ठीक है। तो तुमको अगर कोई भी दिक्कत है तुम ग्रुप में मैसेज कर देना, कोई ना कोई एक तुमको आ, तुम्हारा रिप्लाई दे देंगे, ठीक है। तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उस Whatsaap Group का लिंक दे दूंगा, अगर तुम चाहो तो वहाँ पर ज्वाइन भी हो सकते हो, ठीक है। तो यही था आ, एक कॉम्पैक्ट वीडियो JAM 2023 के ऊपर। आशा करता हूँ वीडियो अच्छे लगे। अगर वीडियो अच्छे लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना एंड ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड के साथ शेयर कर देना, ठीक है। So thank you for watching the video, God bless you all.